Hello friends, welcome to our channel youth pharmacy. दोस्तों, आज की वीडियो में अपन एक्ने को ठीक करने वाली एक दवा के बारे में जानेंगे। इसका नाम होता है Isotretinoin capsule. वीडियो के अंदर अपन बात करेंगे कि Isotretinoin क्या है, कितनी कितनी स्ट्रेंथ में ये कैप्सूल अवेलेबल रहता है, कौन कौन से ब्रांड नेम से मार्केट में मिलता है, इसके यूज़ क्या होते हैं, इसकी डोज क्या रहती है, क्या इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, और एंड में बात करेंगे इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन, यानी कि इस कैप्सूल को यूज़ करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए या फिर किन को ये कैप्सूल नहीं यूज़ करना चाहिए। तो सब कुछ अपन इस वीडियो के अंदर डिटेल में बात करेंगे, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं कि Isotretinoin क्या होता है। So it is a human made synthetic vitamin A, यानी कि ये एक मैन मेड विटामिन ई का सोर्स होता है, सिंथेटिक रूप से बनाया हुआ, यानी कि अपनी बॉडी में नेचुरली बहुत ही कम मात्रा में जो है विटामिन ए पाया जाता है, तो इसको बाहर से लिया जाता है, इसलिए ये विटामिन ई का सोर्स रहता है। ये अपने को टेबलेट, कैप्सूल और क्रीम की फॉर्म में मिल जाता है। इसके कैप्सूल भी आते हैं, टेबलेट भी आती है और क्रीम भी आती है। नेक्स्ट अपन बात करेंगे इसकी स्ट्रेंथ की, यानी कि कितनी क्या स्ट्रेंथ में ये मार्केट में अवेलेबल है। सो ये ten M G, twenty M G M, thirty M G की स्ट्रेंथ में अवेलेबल रहता है। तीनों स्ट्रेंथ में ये अवेलेबल रहता है। बात करेंगे इसके ब्रांड नेम की, तो ये मार्केट में अलग अलग ब्रांड नेम से मिल सकता है। हम यहाँ पर कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम की बात करेंगे। फर्स्ट है टूफे tufacne, यानी कि tufacne ट्वेंटी एम जी, जिसको एबोट फार्मास्यूटिकल बनाती है। नेक्स्ट है आइसोट्रो isotroin टेन, इसको सिप्ला मैन्युफैक्चर करती है। थर्ड है Tretiva ट्वेंटी, इसको इंटस फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चर करती है। एंड लास्ट है acutret टेन, जिसको इप्का द्वारा बनाया जाता है। इसके अलावा भी ये अलग अलग एरिया में अलग अलग ब्रांड नेम से मिल सकती है। मेन जो इसका साल्ट है Isotretinoin, उसका अपने को ध्यान रखना है। दोस्तों आगे बात करेंगे इसके यूजेज की, इस कैप्सूल के क्या क्या यूजेज हो सकते हैं। सो, इसका यूज़ किया जाता है सभी तरह के जो एक्ने होते हैं उनके अंदर इसका यूज़ किया जाता है। इसके अलावा जो मेन जो इसका यूज़ है वो है nodular acne. Nodular acne क्या होता है कि स्किन पर बड़े जो एक्ने होते हैं, जो ऑयली स्किन होती है उस पर एक्ने की साइज़ बड़ी हो जाती है, तो उनको nodular acne कहते हैं। उनके अंदर इसका मेन यूज़ किया जाता है। इसके अलावा स्किन का कैंसर होता है उसमें इसका यूज़ करते हैं। इसके अलावा एक डिजीज़ होती है हार्लेक्विन टाइप इथियोसिस। इसके अंदर क्या होता है कि स्किन हार्ड हो जाती है और स्किन हार्ड होने के बाद उसकी स्किन की लेयर मोटी हो जाती है और वो धीरे धीरे ब्रेक डाउन होने लगती है, टूटने लगती है। तो उसके ट्रीटमेंट में इस कैप्सूल का यूज़ किया जाता है। ये और ये बीमारी क्या होता है कि जेनेटिक होती है, तो इसका ट्रीटमेंट इस टेबलेट का यूज़ किया जाता है इसके ट्रीटमेंट में।
और कई बार स्किन की जो क्रीम होती है, जैसे स्किन ब्राइट क्रीम हो गई, कोई सी भी क्रीम इसके अंदर स्टेरॉयड होता है तो उससे क्या है कि एलर्जी होने लगती है, तो उसके ट्रीटमेंट में भी इस कैप्सूल का यूज़ किया जाता है। सो इसके कुछ बेसिक यूजेस थे जिनके अंदर इसका यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे इसके डोज की। तो सो डोज को डिसाइड करने के लिए इसको बॉडी वेट के हिसाब से कैलकुलेट किया जाता है। जैसे कि अगर किसी का बॉडी वेट है साठ किलो तो उसको ज़ीरो पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई किया जाएगा। सो इसकी डोज निकल के आती है थर्टी एम जी पर डे, यानी कि इस पेशेंट को तीस एम जी का कैप्सूल चौबीस घंटे के अंदर दिया जा सकता है, तीस एम जी। सो अगर उसे टेन एम जी की दे रहे हैं तो दिन में तीन बार दे सकते हैं, अगर ट्वेंटी एम जी दे रहे हैं तो ओडी इसको यूज़ किया जा सकता है। और इसको खाना खाने के बाद ही यूज़ किया जाता है ताकि गैस्ट्रिक इरिटेशन ना हो। डोज पीरियड की बात करें तो सात दिन से लेकर सिक्सटी डेज़ तक इसका डोज पीरियड रहता है। आगे बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट्स की कि इस कैप्सूल को यूज़ करने के बाद कौन कौन से साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। इसको यूज़ करने के बाद basically dry lips, crack skin, skin crack होने लग जाती है, सनबर्न यानी कि अगर धूप में निकलते हैं तो जलन होने लगती है, हेडेक हो सकता है, मसल्स में पेन हो सकता है, गैस्ट्रिक ब्लीडिंग हो सकती है, डिजीनेस यानी कि नींद आने की दिक्कत हो सकती है और लिबिडो यानी कि कामेच्छा में कमी। तो ये इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स हैं जो इस टेबलेट को लेने के बाद हो सकते हैं। लास्ट में बात करेंगे इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन है, किसको ये टेबलेट या कैप्सूल नहीं देना है। सो प्रेगनेंसी में इसको बिल्कुल भी नहीं देते, इसको प्रेगनेंसी में अवॉइड करते हैं और ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स में भी इसको यूज़ नहीं करते हैं, अगर डॉक्टर एडवाइस कर रहे हैं तभी इसका यूज़ करना है। इसके अलावा लीवर डिजीज़ में इसको अवॉइड किया जाता है। कोई अल्कोहलिक पर्सन है, अल्कोहलिक अल्कोहल कंज्यूम करता है, उसे भी ये कैप्सूल नहीं देते हैं। इसके अलावा अगर कोई ड्राइविंग है, राइड कर रहा है तो उसे भी ये कैप्सूल नहीं दिया जा सकता क्योंकि इससे डिजीनेस यानी कि नींद की दिक्कत रहती है, तो इससे पेशेंट को नुकसान हो सकता है। तो इस कंडीशंस में ये कैप्सूल यूज़ नहीं किया जा सकता। सो ये थी Isotretinoin Capsule से रिलेटेड कंप्लीट कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। धन्यवाद।